विभाग। उसके प्रभारी इंस्पेक्टर प्रदीप कुमार जी हमारे साथ हैं। आइए उनसे जानते हैं इस विशेष पहल के बारे में।
देखिए, जो हमारे खोया पाया केंद्र हैं, ये हमारे कुंभ मेला दो हज़ार इक्कीस के दृष्टिगत कुंभ मेला दो हज़ार इक्कीस के दृष्टिगत हमारे टोटल तैंतीस स्थानों में बनाए गए हैं। स्पेशली ये जो हमारे तेईस थाने हैं और दो हमारे जी आर पी के थाने हैं। इसके अलावा जो क्राउड वाले हमारे मेन पार्किंग से हैं, मंदिर से हैं, वहाँ पे जो है खोया पाया केंद्र बनाए गए हैं और वहाँ पर उस केंद्र में पूरी व्यवस्थाएं की गई हैं। यानी वहाँ पे जो है जो स्टाफ है उसको भली भांति जो है प्रशिक्षित करने के उपरांत तो वहाँ पे नियुक्त किया गया है और वहाँ पे उसके लिए computer, printer, webcam, U P S और साथ ही साथ इंटरनेट एक्सेस के लिए वहाँ पे वाईफाई डोंगल भी प्रोवाइड कराए गए हैं और उनको इस संबंध में भली भांति प्रशिक्षण दिया चुका है। और साथ ही साथ इसमें मेन चीज़ ये है कि जो है जो ऑफलाइन काम हो रहा है हमारा, जो मैनुअली काम होता है वो तो हो ही रहा है, उसके साथ ही साथ जो है ऑनलाइन काम भी हो रहा है। उसके लिए जो है प्ले स्टोर पर एक मोबाइल ऐप सभी लोगों के लिए उपलब्ध कराया गया है, जो कि पब्लिक और पुलिस दोनों के लिए उपलब्ध है। उसका नाम है कुंभ पुलिस दो हज़ार इक्कीस लॉस्ट एंड फाउंड। ये जो ऐप है हमारा, इसके इसमें जैसे हम क्लिक करते हैं, इसमें जो है इसको सबसे पहले प्ले स्टोर में जाके डाउनलोड करना है और इसमें दो ऑप्शन आ रहे हैं, एक तो सिटीजन वाला है और एक पुलिस वाला, आप स्पष्ट देख सकते हैं इसमें। और जो सिटीजन वाला ऑप्शन है इसके ऊपर सबसे पहले हमारा है रजिस्टर मिसिंग पर्सन। तो इसमें जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो इसमें जो है स्पष्ट आ रहा है मिसिंग पर्सन रिलेटिव डिटेल, यानी जो मिसिंग पर्सन का रिलेटिव है, जो यानी शिकायत करने गया है हमारे नियरेस्ट खोया पाया केंद्र में, उसकी सारी डिटेल फिलअप होगी। और उसके पश्चात जो इसमें ऑप्शन आ रहा है मिसिंग पर्सन पर्सनल डिटेल, यानी जो बंदा हमारा मिसिंग चल रहा है उसका पर्सनल डिटेल इसमें आएगा और उसकी फोटो जो है अपलोड करने का ऑप्शन भी इसमें है। और इसके पश्चात वो इसमें सबमिट कर देगा अपनी रिपोर्ट को और उसके पश्चात उसका जो है एक रिक्वेस्ट नंबर जनरेट हो जाएगा। और जिस मोबाइल नंबर को उसने ऐप सबमिट करने के लिए जो मोबाइल नंबर डाल रखा है उसके द्वारा भी इसको जैसे ही वो यहाँ से बैक करेगा, उसके बाद उसके द्वारा अपलोड की गई पूरी जानकारी जो है सर्वर में आ जाएगी। और उसको जो इसका तीसरा ऑप्शन है ट्रैक स्टेटस, इसमें जाके वो जैसे ही क्लिक करेगा, यहाँ पे वो मोबाइल नंबर और रिक्वेस्ट नंबर डालने के पश्चात और उसका जो सर्विस टाइप है क्या है, यानी वो मिसिंग प्रॉपर्टी है या मिसिंग पर्सन है, उसके द्वारा उसका वो जो है अपडेट प्राप्त कर सकता है। और इसी प्रकार ये तो है मिसिंग पर्सन के बारे में। इसका दूसरा जो ऑप्शन है रजिस्टर मिसिंग प्रॉपर्टी, सेम अगर माना उसकी कोई प्रॉपर्टी गुम हो जाती है तो उसके लिए वो सेम यही कार्रवाई फॉलो कर सकता है। और इसके अलावा वो जो भी बंदे हमारे आ, कुंभ के दौरान जो है टोटल जो फाउंड पर्सन है उसकी लिस्ट जो है इस वाले ऑप्शन में जाके क्लिक करके जानकारी प्राप्त कर सकता है। और सेम जो है फाउंड चिल्ड्रन वाले केस में, और इसके साथ ही साथ इसमें इमरजेंसी नंबर भी प्रोवाइड कराए गए हैं। पुलिस का नंबर है, फायर सर्विस है, और उसके अलावा अदर जो कॉन्टैक्ट नंबर है हमारे जो पुलिस के थानों के जो महत्वपूर्ण नंबर हैं। और साथ ही साथ जो है कोविड की गाइडलाइन, जो कोविड की जो हमारी लेटेस्ट गाइडलाइन है कोरोना की, वो भी इसमें अपलोड की गई है और इसमें अन्य सुविधाएं भी हैं। और साथ ही साथ मैं एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ, इसमें जो हमारे पुलिस पर्सनल हैं ये अपना जो है उस, उसको उसके लिए अलग से हमने जो है एक लॉगिन लॉगिन I D और पासवर्ड बनाया गया है और उसको वो लॉगिन करके संबंधित डेटा को जो है अपडेट कर सकते हैं। और उसका पूरा विवरण जो है उसका जो हमारा वेब पोर्टल है उसमें जो है उसका पूरा ग्राफ, उसका जो पाई चार्ट है मिसिंग पर्सन का, मिसिंग प्रॉपर्टी का और प्रत्येक प्रकार का जो भी उसमें अपलोड किया होगा उसकी विस्तृत जानकारी जो है प्राप्त कर सकता है। तो वर्तमान में मैं यही कहना चाहूँगा कि वर्तमान में यह बहुत अच्छा काम कर रहा है। मैं आपके इस चैनल के माध्यम से पब्लिक से भी अपील करना चाहूँगा कि इसे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जो है डाउनलोड करें, क्योंकि जितना आप लोग डाउनलोड करेंगे उससे जो है हमें जो है किसी भी प्रॉपर्टी या मिसिंग पर्सन को बरामदगी में इससे काफ़ी सहायता मिल रही है और और ज़्यादा मिलेगी। तो
और एक प्रश्न हम यहाँ ये भी पूछना चाहेंगे कि कित, कितनी संख्या अब तक आपको लगता है कि कितनी संख्या में लोग लाभ उठा रहे हैं? और इसके अलावा ये कि एक कुछ समय पहले एक समाचारों में, खबरों में हमने ये पढ़ा और सुना कि काफ़ी समय पहले खोया हुआ कोई व्यक्ति आपके माध्यम से अपने परिजनों तक से मिल पाया, तो उनके विषय में भी थोड़ी जानकारी दीजिए।
जी हाँ, ऐसा हुआ है। हमारा जो ऋषिकेश खोया पाया केंद्र है जो कि थाना परिसर में बना हुआ है, उसके लिए वहाँ से हमारा जो एक महिला थी यू पी की, Uttar Pradesh गाजियाबाद की वो जो है Uttar Pradesh की रहने वाली थी, वो दो हज़ार सोलह में जो है के अर्ध कुंभ मेले में आई हुई थी और वो जो है कुंभ मेला क्षेत्र में बिछड़ गई थी। तो वहाँ पे जो लोकल पुलिस है हमारी ऋषिकेश की और वहाँ पे जो खोया पाया केंद्र में नियुक्त हमारे जो पुलिसकर्मी हैं, उन्होंने काफ़ी खोजबीन करके जो है काफ़ी मशक्कत करने के बाद उन, उन्होंने जो है इस दो हज़ार इक्कीस के कुंभ में उसको रिकवर करने में जो है काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और आज की डेट में जो है चार अप्रैल को जो है उसके परिजनों को वहाँ से संपर्क करके Uttar Pradesh से बुला के उनको मिलाया जा चुका है। इसके अलावा और भी ऐसी महत्वपूर्ण घटनाएं हुई है, छोटी मोटी बहुत सारी ऐसी घटनाएं हैं। एक महिला थी निर्मला देवी जो कि देहरादून से उनको नेपाल जाना था, यानी दूसरे देश में जाना था, तो वो हमारे शंकराचार्य चौक के आसपास बिछुड़ गई थी। जब वो देहरादून से Haridwar आई तो Haridwar मेला क्षेत्र में वो भटक गई थी बिल्कुल, और बिल्कुल ही असहाय और असहाय दशा में थी, वो रो रही थी, उनके साथ बच्चा था, बहुत सारा सामान था। तो उन्होंने वहाँ पे जो हमारे खोया पाया केंद्र में नियुक्त हैं और वहाँ की जो लोकल जो पब्लिक थे उन्होंने उसको संपर्क खोया पाया केंद्र में कराया और वहाँ पे खोया पाया केंद्र में नियुक्त कर्मी उसको खुद जो है बस स्टेशन तक ले गए और बस जो है स्टेशन से निकल चुकी थी और उन्होंने जो है उसको सुपुर्द करवाया और उसमें इस और सामान भी पूरा लोड करवाया। तो ऐसी बहुत सी घटनाएं हैं जो कि हम आपसे शेयर कर सकते हैं।
जी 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 तो हम देख सकते हैं कि ये जो सुविधाएं पुलिस प्रशासन द्वारा उठाए गए कदम हैं ये बहुत मददगार साबित हो सकते हैं, लेकिन इनका पूरा लाभ जनता को तब मिलेगा जब हम सही तरीके से, सही ढंग से और सही स्थान पर इनका लाभ उठाएंगे।
जी जी।
निर्मोही अनी अखाड़ा के श्री महंत राजेंद्र दास जी से बात करते हैं कि वैष्णव संप्रदाय क्या है।
जय श्री राम। मैं महंत राजेंद्र दास निर्मोही अखाड़ा अभी कुंभ मेला Haridwar में है। वैष्णो मतलब कि जो है आ, हमारे जैसे कि आचार्य हुए रामानंदाचार्य, आचार्य हुए वल्लभाचार्य, आचार्य हुए निम्बार्काचार्य, आचार्य हुए माधवाचार्य। तो इसी तरह चार आचार्य हैं। यह चारों आचार्यों का विचार और पूजा पद्धति रेख टेक भगवान राम और भगवान कृष्ण परंपरा से जुड़ी हुई है। और जो है इसीलिए इसको कहा गया है वैष्णो जो है वैष्णो। तो जो है या वैष्णो साधु संत या वैष्णो पूजा पद्धति या हमारे चार आचार्य है उनसे जुड़ा हुआ है, जो कि इनका जैसे आपने पूछा कि वैष्णो शब्द जो है क्या है, तो वैष्णो मतलब कि एक दल है, एक समूह है, एक आचार्यों का संगठन है। और वही संगठन, वही रूपरेखा, वही विचार, वही पूजा पद्धति है वर्तमान कुंभ मेले में देखने को मिलता है। जैसे कि जो है अखाड़े हैं, जैसे कि एक बाप के जो है तीन लड़के हैं या दो लड़के हैं, तो जो है भले जो है बाप एक होगा लेकिन नाम अलग अलग होंगे, लड़कों के चेहरे भी अलग अलग होंगे। उसी तरह एक अखाड़ों की व्यवस्था है, जैसे अखाड़ा जो है जल सेना, थल सेना, वायु सेना आदि। जगत गुरु बालानंद स्वामी गलता गेट जयपुर में उनका जन्म हुआ और वह जो है देश काल का भ्रमण कर रहे थे, तब वैष्णव साधु संतों से उनका जो है पाला पड़ा और देखा कि यह सब मानव और जो है सबका रेख टेक पूजा पद्धति एक, सबका विचार जो है भगवान राम और भगवान कृष्ण का पूजा पद्धति। तो जो है उस समय वो जो है साधु संतों की जमात फिर रही थी। वह साधु संतों की जमात में जब आए तो वो तो राजघराना से रिलेटिव थे और लोगों ने देखा कि यह तो कोई महाराजा है जो यहाँ आ रहे हैं। और महाराजा के समय में उस समय साधु संत काफ़ी मात्रा में थे। देखिए, या जो है अनी अखाड़ा दल समूह या आदि अनादि परंपराओं से चले चले आ रहे हैं। नल नील नाम के जो है बानर थे, उसी समय से यह अखाड़े जो है निर्मोही निर्वाणी दिगंबर नाम पड़ा। जैसे कि जो है रामचरितमानस में चले सजावन निज निज अनी, अनी मतलब समूह दल, तो वही जो है अनी समूह दल वह कुंभ मेले में देखने को मिलता है। सबका विचार, सबकी सोच और सबका जो है कार्य जो है सनातन संस्कृति की रक्षा करना, सनातन संस्कृति का प्रचार प्रसार करना और जो है जहाँ भी आपत्ति विपत्ति हो देश दुनिया में तो वह आपत्ति विपत्ति का सामना करना और निर्णय करना, यही उनका जो है मूल दायित्व है।
लाइव चल रहा है सर।
नमस्कार, हमारे साथ है हैं अभी स्वामी महामंडलेश्वर विश्वेश्वरानंद जी। मैं आपसे पूछना चाहता हूं सर कि ये स्नान अभी आपने किया कुंभ स्नान, यहाँ की व्यवस्था आपको कैसी लगी? कुंभ स्नान का अनुभव आप कैसे शेयर करेंगे हम लोग के बीच?
व्यवस्था अति सुंदर है, किसी प्रकार की कोई हड़बड़ी नहीं है, किसी प्रकार के किसी अव्यवस्था नहीं है। गंगा घाट बिल्कुल शुद्ध है। पुलिस व्यवस्था, यहाँ के मेला अधिकारियों की व्यवस्था संपूर्ण रूप से सब ठीक है। एक ही थोड़ी सी मन में थोड़ा सी एक निराशा है कि ये कोविड के कारण यहाँ पर जनता नहीं आ पाई, इतना ही केवल मन में थोड़ा सा दुख है। बाकी मेला जैसे हर बार होता है उससे बढ़िया मेला हुआ है। इस समय जो प्रशासन है, अधिकारी हैं, उनका इतना सहयोग है, उनके प्रति किसी ने कुछ दुर्भावना व्यक्त की भी होगी तो नमस्कार करके उन्होंने उसको टाला है, तो मैं उनको सबको धन्यवाद देता हूँ। और फिर मैं एक बात और कहना चाहता हूँ कि हम गंगा मैया से प्रार्थना करके आए हैं कि कोविड महामारी से जल्दी से जल्दी मुक्ति देवे गंगा भगवती माता, ये हम प्रार्थना करके आए हैं।
गुरुदेव, जो हमारे भक्त श्रद्धालु कोरोना के कारण हरिद्वार नहीं पहुंच पाए हैं, उनके विषय में आप क्या कहेंगे?
आ, जो आप लोग गंगा का स्मरण करने वाले हैं, आज आप लोगों ने भले ही आपका तन यहाँ ना हो परंतु आपका मन यहाँ लगा हुआ है, इसलिए आप भी पुण्य के बराबर भागीदार हैं। आप लोग बिल्कुल ऐसा मन में संकोच नहीं करना है कि हम जा नहीं पाए, एक कारण था नहीं आ पाए, परंतु आपको भी उतना ही जो आप लोग यहाँ से Doordarshan पर जो आप यहाँ पर सीधा प्रसारण देख रहे हैं, आपको भी मुझे लगता है कि उतना ही पुण्य फल होगा। गंगा जी का आपको दर्शन हो रहा है, संतों का दर्शन हो रहा है, आप भी पुण्य के भागी बने, मैं यही भगवान से प्रार्थना करता हूँ।
महाराज जी, एक बात और पूछना चाहते हैं आपसे कि इस कुंभ के दौरान आप देश की जनता को और सनातन धर्म के अनुयायियों को क्या संदेश देना चाहते हैं?
मैं यही कहना चाहूँगा कि जैसे हमारी सरकार, भारत सरकार कह रही है कि आप लोग जो कोविड जो इस समय महामारी चल रही है, इस समय आप उसका पालन करें, क्योंकि ये महामारी कोई किसी को देखती नहीं, कोई बड़े को नहीं देखती, छोटे को नहीं देखती है। आप इसका बचाव करते हुए चलेंगे तो मुझे लगता है कि ये महामारी अपने आप परास्त हो जाएगी। तो आप लोग इस महामारी को परास्त करने में आ, सरकार का भी सहयोग करें और अपने आप को बचाए, अपने परिवार को बचाए और अपने समाज को बचाए, अपने देश को बचाए। मैं यही आप लोगों से प्रार्थना करता हूँ। गंगे मैया की जय।
बहुत बहुत धन्यवाद स्वामी जी।
अच्छा अच्छा तिवारी जी।
Haridwar में सजा है महाकुंभ दो हज़ार इक्कीस का मेला। सदी की सबसे बड़ी चुनौती कोविड के बीच उत्तराखंड सरकार का है ये प्रयास कि श्रद्धालुओं और संतों को मिले स्वच्छ, सुंदर और सुरक्षित कुंभ का दिव्य एहसास। श्रद्धा और विश्वास के संग खुद की सुरक्षा का आपको रखना है ख्याल। अस्पताल, निगरानी, जांच और सतर्कता के संग हमेशा मास्क लगाकर सावधानी बरतकर आपको निभानी है आस्था। मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत के मार्गदर्शन में मेला प्रशासन, कोविड मैनेजमेंट टीमें, डॉक्टर और सेवाकर्मी सभी हैं मुस्तैद। महाकुंभ मेले को बनाना है सुंदर और सुरक्षित, यही है हमारी कोशिश। कोविड से रहकर सावधान, सफल बनाएं गंगा स्नान।
आज पूरा विश्व कोविड उन्नीस की लहर का सामना कर रहा है और इस लड़ाई में बचाव तथा सावधानी ही मुख्य हथियार है। कोरोना से बचने के लिए घर से बाहर निकलते समय चेहरे पर मास्क जरूरी है। समय समय पर हाथों को अच्छी तरह से धोएं। हमेशा दो गज की दूरी का ध्यान रखें। उत्तराखंड सरकार आपकी सुरक्षा और सुखद स्वास्थ्य के लिए प्रतिबद्ध है। अपनी बारी आने पर कोविड उन्नीस का टीका जरूर लगवाएं। ये पूरी तरह से सुरक्षित है। दवाई भी, कड़ाई भी। यही संकल्प हमें कोरोना से जीतने में सहायक होगा। सूचना एवं लोक संपर्क विभाग द्वारा जनहित में जारी।
पतित पावनी मां गंगा के तट पर शुरू हो गया है हरिद्वार महाकुंभ। आस्था और विश्वास के सबसे बड़े मेले में कोविड उन्नीस से हमेशा सतर्क और सावधान रहकर ही हम इसे एक अविस्मरणीय अवसर बना सकते हैं। महाकुंभ हरिद्वार आने वालों के लिए आश्रम, होटल, धर्मशालाओं और रैन बसेरों में सुरक्षित प्रवास हेतु समुचित साफ सफाई और सैनिटाइजेशन के इंतजाम किए गए हैं। उत्तराखंड सरकार सभी श्रद्धालुओं को रखना चाहती है स्वस्थ और सुरक्षित। आपसे भी है अनुरोध, सैनिटाइजेशन, मास्क का रखकर ध्यान, निभाएं परंपरा और करें महाकुंभ का पावन स्नान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत का ये है प्रयास। निभे सदियों की सनातन परंपरा, संग सुरक्षा और विश्वास।
The Kumbh Mahaparva twenty twenty-one. As we witness this sea of humanity gradually making its way towards the Har Ki Pauri to take a holy dip in the Mother River Ganga, one witnesses this faith and the processional ritual, the processional ritual which has been part of the Sanatan Dharma Sanskriti for eons, for as long as humanity can remember. One is reminded of the chariot of Lord Jagannath as it moves out of the temple every year with the rajas, with the kings brooming the floor before the chariot. One, this is the manner in which the saints, the sadhus, the sants, they establish a connection with the soil, they establish a connection with the population, they establish a connection with the elements. Elements like the water of the Ganga and the sea of humanity, carrying their ensigns, carrying their dhwajas, their dharma dhwajas, moving towards the river, reminds you of the river, river Mother Ganga, which is always there, which is always there flowing because of the glacial melts, but never the same. Every time you approach the river, the river is different, the river is new, the river has renewed itself. It is quite similar for this mass of humanity that is gradually moving towards the river, because they are also receiving energy, they are also receiving the grace of Mother Ganga as the river flows from its mouth at Gomukh, merging with the various glacial melts of the rivers like Alaknanda, Bhagirathi, Mandakini, meeting at the various Prayags in, in Uttarakhand, in the Himalayan reaches, and then joining together, coming together finally at Devaprayag, forming the Ganga proper, and then flowing into the plains at this very spot, at this very sacred station, Haridwar. Haridwar, which has different connotations for people of different beliefs. Those who believe in Krishna, those who believe in the Vaishnavite way of thinking, call it Haridwar.
the gateway of Krishna, the gateway of Vishnu. Whereas the Shaivites, the people who believe in the worship of Shiva and in the tenets of Shaivism, think of it as Haridwar, the space where all sins are dissolved, the space where one is purified, where one is cleansed of all sin that one has accumulated in the current lives as well as in the previous lives. When you look at this vast arrangement, when you look at this vast logistics coming together at the Kumbh Mela, it surprises you, and at the same time, it also reinforces your faith in the whole idea of what we describe as Savaya. Most Indians, when they visit a holy shrine or when they visit a temple, they make an offering which is one plus something, like a sawa rupiah or a eleven rupees or a hundred and one rupees or whatever one can afford. The little extra is kept as an offering because it symbolizes that the whole is greater than the sum of all its parts. And this is how the whole being the greater than the sum of all its parts comes together at the Kumbh Mela, where various akhadas come to the holy river to seek benediction, to seek the grace of Mother Ganga. We can witness here the Akhil Bharatiya Shri Panch Nirmohi Akhada and their devotees proceeding towards the river for the holy dip in River Ganges, in River Ganga. Let me also tell you briefly about the water quality of the River Ganga. Scientists have been puzzled over the years, over the centuries, about the rare quality of the waters of Mother Ganga, because the water never seems to putrefy, even if you store it for long periods of time. Many scientific teams have conducted research on this whole aspect of the river waters, and they have found that the river waters have very high oxygen content. Besides, the rocks, the minerals that the river flows through, that the river flows over and dissolves in its journey from the glacial melts at Gaumukh and beyond, and then towards the plains of India, render this water ever renewing, ever pure, never to putrefy.
This mass of humanity, this large number of people, this large congregation, which the Kumbh Mela is, is also a symbolic of the river in itself, the river that is cleansing everyone's sin and yet remains pure and yet remains untarnished. One can see these large number of vehicles where the people will disembark and then gradually make their way towards the Har Ki Pauri for awaiting their turn to take a dip in the river. We can see that now the Vaishnava Akhadas are proceeding for their turn to take the holy dip. The Vaishnavas are easily identifiable by the V mark on their head, on their forehead. And there are many different ways in which the V marks can be put on the forehead to indicate which sect or subsect the individual devotees are coming from. This holy spot of Haridwar, this holy spot of Har Ki Pauri, let me remind you viewers, was also the site of perhaps the first ecological movement in the history of India. The movement that was led by Pandit Madan Mohan Malviya, who later formed the Ganga Sabha. And the movement aimed towards keeping the Ganga waters clean. It aimed at keeping our rivers pristine and free, free-flowing. This movement occurred when the British wanted to build canals over the river Ganga and perhaps became a unique movement in the history, in the ecological history of the world, where people became aware of, of the need to keep the rivers pristine, of the need to keep our forests intact, to keep our waters clean for future generations. The entire Haridwar town at the moment reverberates with the sound of Har Har Mahadev, with the chants of Har Har Mahadev, as chariot upon chariot, parasol upon parasol, ensign upon ensign, make their way towards the banks of the Ganga. There are several ghats, almost two hundred of them, that have been built over the years in Haridwar. And here you see the images coming to you from the Shankaracharya Chowk, where most of these chariots are assembling and then are being allowed to move gradually at their appointed time towards, towards the Har Ki Pauri. As, as these chariots, as these <clears throat> people make their way gradually over these makeshift bridges, this mass of humanity continues to chant. This mass of humanity continues to continues to
Surya Narayan मेष राशि में स्थित होकर के अभी अपने ताप को तीव्र कर चुके हैं, लेकिन फिर भी आप देख रहे हैं भक्तों की यह गंगा सतत प्रवाहिनी गंगा की ओर मिल रही है।
वाकई दुर्लभ।
यह भक्ति की गंगा और जल गंगा, यह इसका सम्मेलन है। भगवान सूर्य मेष राशि में आकर के उच्च हो जाते हैं तो आज से शासन और प्रशासन की क्षमताओं को देने वाले भगवान सूर्य, जो आई ए एस, I P S और उच्च पदाधिकारों पर जो स्थित हैं, उन पर सूर्य की कृपा होती है और जिनका सूर्य उच्च का होता है वही उच्च पदाधिकारी बन पाते हैं। ऐसा भगवान सूर्य के इस नक्षत्र में, इस मास में जो जन्म लेते हैं, उनको भगवान सूर्य की कृपा, शासन प्रशासन की उत्तम क्षमता उन्हें प्राप्त होती है। तो अब आप देख रहे हैं कि यह भक्तों का प्रवाह, सैलाव जो है गंगा की ओर, ब्रह्मकुंड की ओर, हरिपद Haridwar में आज इस तीर्थ नगरी में, इस मोक्ष के दिव्य स्थान पर, जहाँ पर सर्वदा मोक्ष की प्राप्ति कही गई है और आज विशेष रूप से अमृत पर्व, कुंभ महापर्व के इस शुभ समय में आप देख रहे हैं इस हर की पैड़ी पर भक्तों की निरंतर जा रही यह पंक्ति भक्ति और श्रद्धा का भारतीय दिव्य ज्ञान विज्ञान और जनमानस के श्रद्धा का यह स्थान है और यह सब भगवत कृपा से जीव को प्राप्त होता है कि जो अंतरात्मा से, आत्मा ही एक नदी है और संयम पुण्य तीर्थ है। आत्मा नदी, संयम पुण्य तीर्थ है और सत्य ही जल है। जो सत्य बोलता है, सत्य को धारण करता है, जैसे यह दंडी स्वामी त्रिदंड को धारण करने वाले हैं। त्रिदंड क्या है? मनसा, वाचा और कर्मणा, असत का आश्रय न करना ही यह तीन दंडों का प्रतीक है, जो मन को और वाणी को और कर्म को वश में रखने के लिए यह सन्यासी जन त्रिदंड धारण करते हैं। यह त्रिदंडी स्वामी जो इनको शास्त्र में कहा गया है कि जो इनको नमन नहीं करता, वंदन नहीं करता, इनको देख करके, मंदिर को देख करके जो इनको वंदन नहीं करता है, उसका वर्ष भर किया हुआ जो पुण्य है वह समाप्त हो जाता है। यतिम दृष्ट्वा त्रिदंडिनम, त्रिदंडी यतियों का दर्शन तो यह आपको हो रहा है। हम बड़े सौभाग्यशाली हैं कि Doordarshan के माध्यम से यह भक्तों की गंगा, त्रिदंडी सन्यासी, संत, नागाजन और इस पुण्य हरिपद क्षेत्र इस मायापुरी में दर्शन करते हुए भगवान का, गंगा नदी का यह जो है ब्रह्म द्रव है, निराकार और निराकार ईश्वर दो रूप में विराजमान है। एक निराकार यह ब्रह्मद्रव गंगा ही है और एक निराकार जो ब्रह्म है। तो निराकार और निराकार ब्रह्म का यहाँ संयोजन हो रहा है, आत्मा और परमात्मा तत्व का यहाँ पर संयोजन हो रहा है। यह आज पुण्य दिवस है और इसमें आप देख रहे हैं निर्माही अणी अखाड़ा के सभी भक्तजन, संत और सन्यासी, नागा साधु सब साधनोति आत्मानम इति साधु। अपकारिषु यह साधु साधुत्वे तस्य को गुणः, उपकारिषु यह साधु साधुत्वे तस्य को गुणः, अपकारिषु यह साधु स साधु सद्भिरुच्यते। यह साधु और संत ऐसे हैं, इनके दर्शन से जीव भजन में और ईश्वर परोपकार में, ईश्वर भाव में स्थिर होता है, वही संत है। वस्तुतः बात यह है कि जो जप कर रहा है वह जप करना बड़ी बात नहीं है, भगवत भजन कर रहा है वह।